गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं विनोद कुमार पाठक आप सभी का वानी करियर्स पॉइंट पे स्वागत करता हूं। पिछली क्लासेस में हम लोगों ने factory accounting and store procedure का 2020 के वन टू फोर्टी क्वेश्चंस सॉल्व किए थे। उसी क्रम में आज हम लोग आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो 40 तक, 40 तक क्वेश्चन आपके पिछली क्लासेस में सॉल्व हो गए हैं। 41 पे है आपका क्वेश्चन, किसी भी आयुध निर्माणी, जो भी निर्माणी है, किसी भी आयुध निर्माणी के जीएम द्वारा उस आयुध निर्माणी के को एक वारंट जारी किया जाता है, ठीक ना। किसी भी आयुध निर्माणी के जीएम द्वारा उस आयुध निर्माणी को एक वारंट जारी किया जाता है। उस वारंट को क्या बोला जाता है? प्रोडक्शन वारंट। और किसे जारी किया जाता है? वो प्रोडक्शन शॉप को, ठीक ना। वारंट कौन जारी करता है? जीएम। जो भी निर्माणी के जीएम रहेंगे, महाप्रबंधक रहेंगे, वो प्रोडक्शन शॉप को प्रोडक्शन वारंट जारी करेंगे, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 42 पे, स्टोर विभाग द्वारा, स्टोर विभाग द्वारा शॉप को सामग्री जारी करने के लिए अधिकृत अनुरोध को कहा जाता है। तो जो भी अनुरोध जारी किया जाता है शॉप के लिए, उसे क्या बोला जाता है? Demand note. डिमांड नोट के द्वारा ही प्रोडक्शन शॉप स्टोर से प्रोडक्शन हेतु जो भी मटेरियल है, रॉ मटेरियल या मटेरियल, डिमांड नोट के थ्रू स्टोर से ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 43, कार्य आदेशों की श्रृंखला आमतौर पर निर्धारित ओवरहेड व्यय को दर्शाती है। तो जो जीरो वन कार्य आदेश होते हैं, जीरो वन सीरीज के वर्क ऑर्डर्स होते हैं, नॉर्मली रिप्रेजेंट करते हैं वो फिक्स ओवरहेड को। तो 43 का आंसर क्या हो जाएगा? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्य आदेशों की श्रृंखला। कार्य आदेशों की श्रृंखला आमतौर पर परिवर्ती ओवरहेड व्यय को दर्शाती है। तो वेरिएबल ओवरहेड किसके द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? जीरो टू सीरीज जो रहती है वो आपकी वेरिएबल ओवरहेड या वीओएच के लिए होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 44 का? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 45 पे, व्यय के चरण सीढ़ी आवंटन में step ladder allocation of expenditure में जो सर्विस सेक्शन होता है उसे कहाँ रखा जाता है? बाईं तरफ रखा जाता है। तो 45 में क्या आएगा? सर्विस सेक्शन। 45 का आंसर हो जाएगा ए, सेवा या सर्विस सेक्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 46 पे, व्यय के चरण सीढ़ी आवंटन में स्टेप लैडर एलोकेशन में जो मिक्स्ड सेक्शन होते हैं, मिश्रित सेक्शन होते हैं, उन्हें दोनों तरफ रखा जाता है। तो 46 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 47 पे, परिवर्ती शुल्कों के लगान की दरों की गणना की जाती है। तो परिवर्ती शुल्कों के लगान की गणना rates of levy of variable charges are calculated वार्षिकी, वार्षिकी एनुअली, ठीक ना। तो 47 का क्या हो जाएगा आंसर आपका? डी। जो परिवर्तित शुल्कों के लगान की दरें होती हैं उन्हें वार्षिक के आधार पर गणना की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 48 पे, टिम्बर लॉग, टिम्बर लॉग को तख्ते में रूपांतरण के लिए कार्य आदेश श्रृंखला के अंतर्गत जारी किया जाता है। तो यह पहले सिलेबस ऑफ वर्क ऑर्डर में 2016 के पहले 8 पे था, वर्क ऑर्डर जीरो एट पे टिम्बर लॉग था, जो कि अभी कैंसिल हो गया है, उसे डिलीट कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49 में आयुध निर्माणी द्वारा जारी किए गए एक कार्य आदेश में जो भी आयुध निर्माणी रहता है उसके द्वारा जारी किए गए एक कार्य आदेश में कितने डिजिट्स या अंक होते हैं। तो सभी को मालूम है, सिलेबस ऑफ वर्क ऑर्डर में हम लोगों ने पढ़ा था, आयुध निर्माणी द्वारा जारी किए गए वर्क ऑर्डर में 9 डिजिट्स होती हैं, 9 अंक होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका 49 का सी। 9 डिजिट्स कैसे? स्टार्टिंग की जो फर्स्ट 2 डिजिट्स होती हैं वो वर्क ऑर्डर के सीरियल नंबर को डिनोट करती हैं, उसके आगे जो 5 अंक होते हैं, 5 डिजिट्स होती हैं, वो मेन वर्क ऑर्डर नंबर को डिनोट करती हैं, और लास्ट के जो 2 अंक या 2 डिजिट्स होती हैं वो आपका सब नंबर या सब कोड को प्रदर्शित करती हैं या डिनोट करती हैं। ठीक, नेक्स्ट है 50 नंबर पे मरम्मत और रूपांतरण से संबंधित एक कार्य आदेश श्रृंखला है। तो मरम्मत और रूपांतरण से संबंधित जो कार्य आदेश श्रृंखला है वो 2016 के पहले जीरो फाइव में आता था, ठीक ना। एट प्रेजेंट में उसे कैंसिल कर दिया गया है, डिलीट कर दिया गया है, तो ये आंसर भी कैंसिल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 51 पे, और समय की वह न्यूनतम, समय की वह न्यूनतम इकाई जिसके लिए एक दिन के किसी भाग की अनुपस्थिति के लिए कटौती की जाती है। तो जो समय की न्यूनतम इकाई है वह है फिफ्टीन मिनट्स। इक्यावन का क्या हो जाएगा आपका बी। जैसे मंडे से फ्राइडे तक वर्किंग आवर जो रहता है अपना एट आवर्स रहता है। एट आवर्स को भी एक आवर को फोर में डिवाइड किया जाता है, तो टोटल एक दिन में कितने हो जाते हैं, थर्टी टू भाग हो जाते हैं। उसी भाग के हिसाब से पंद्रह मिनट के लिए कटौती की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी टू पे, औद्योगिक कर्मचारियों के लिए ओवर टाइम देय होता है यदि वो एक सप्ताह में घंटे से अधिक काम करते हैं। तो सभी को मालूम है कि मंडे से फ्राइडे तक निर्माणी का, फैक्ट्रीज का वर्किंग आवर्स रहता है एट घंटे, तो फाइव दिन एट आवर्स हो जाएगा आठ पंचे चालीस, फोर्टी आवर्स। और सैटरडे को कितना रहता है, पौन पौने पाँच घंटे, चार घंटे पैंतालीस मिनट। तो टोटल क्या आ जाएगा आपका, इसमें आंसर हो जाएगा फिफ्टी टू का बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं फिफ्टी थ्री पे। फिफ्टी थ्री में है फैक्ट्री में प्राप्त स्टोर की वस्तुओं का निरीक्षण किया जाता है। तो फैक्ट्री में प्राप्त स्टोर की वस्तुओं का निरीक्षण किससे किया जाता है, मटेरियल इनवर्ड स्लिप के द्वारा किया जाता है या सामग्री आवक पर्ची द्वारा किया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फिफ्टी थ्री का डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फोर पे, आयुध निर्माणी में नॉन प्रैक्टिसिंग भत्ता सामान्यतः किस कर्मचारी द्वारा लिया जाता है? तो आयुध निर्माणी में जो नॉन प्रैक्टिसिंग भत्ता सामान्यतः जो ग्रुप ए ऑफिसर होते हैं उन्हें प्रदान किया जाता है। तो फिफ्टी फोर का आंसर क्या हो जाएगा, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी फाइव पे, आयुध निर्माणी में, आयुध निर्माणी में जोखिम भत्ता सामान्यतः समूह कर्मचारियों द्वारा नहीं लिया जाता है। तो जो गुरु जो ग्रुप ए ऑफिसर्स होते हैं निर्माणी में, आयुध निर्माणी में, वो जोखिम भत्ता प्राप्त नहीं करते हैं या उन कर्मचारियों द्वारा जोखिम भत्ता नहीं लिया जाता है। तो फिफ्टी एक आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स पे, आयुध निर्माणी में कितने बजे से कितने बजे तक काम करने के लिए रात्रि ड्यूटी भत्ता लिया जा सकता है? तो आयुध निर्माणी में रात्रि दस बजे से सुबह छः बजे तक कार्य करने हेतु प्रोत्साहन सॉरी रात्रि ड्यूटी भत्ता दिया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, बाईस और जीरो छः, रात्रि दस बजे से सुबह छः बजे तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी सेवन में, आयुध निर्माणी में प्रोत्साहन बोनस आमतौर पर खाली स्थान द्वारा नहीं लिया जाता है। तो जो भी प्रोत्साहन बोनस है वो उत्पादन कर्मचारी जो पीस वर्कर रहेंगे या प्रोडक्शन वर्कर रहेंगे उनके द्वारा प्रोत्साहन बोनस नहीं लिया जाता है या उन्हें प्रदान नहीं किया जाता है। तो फिफ्टी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी एट पे, आयुध निर्माणियों में प्रोत्साहन बोनस की दर सभी पीस कर्मचारियों द्वारा एक महीने में अर्जित पीस कार्य लाभ का कितने परसेंट है? तो कितने परसेंट मिलता है उन्हें आयुध निर्माणियों में प्रोत्साहन बोनस की दर कितनी है? फिफ्टी परसेंट। तो फिफ्टी एट का आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी, पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नाइन पे, आयुध निर्माणियों में निम्नलिखित पीस वर्कर कहा जाता है। इसमें ऑप्शन दिया हुआ है सामान्य कर्मचारी, रखरखाव कर्मचारी, दोनों, ए एंड बी या इनमें से कोई नहीं। तो पीस कर्मचारियों को जो प्रोडक्शन में इन्वॉल्व रहते हैं, प्रोडक्शन वर्कर या पीस वर्कर, उन्हें ही पीस कर्मचारी कहा जाता है। सामान्य कर्मचारी, रखरखाव कर्मचारी, इन्हें पीस वर्कर नहीं कहा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फिफ्टी नाइन का? डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुध निर्माणी में एक आपातकालीन रिजर्व है। तो आयुध निर्माणी ORDNANCE FACTORY में जो भी स्टॉक पाइल होता है उसे आपातकालीन रिजर्व या इमरजेंसी रिजर्व कहा जाता है। तो सिक्सटी का आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी वन पे, निष्क्रिय समय के लिए, निष्क्रिय समय मतलब आइडियल टाइम, आइडियल टाइम के लिए भुगतान सामान्य भुगतान के सामान्यतः किस दर पर किया जाता है? तो निष्क्रिय समय के लिए भुगतान जो है वो सेम सामान्य भुगतान के दर पर ही किया जाता है। तो सिक्सटी वन का आंसर क्या हो जाएगा? ए। और इसका वर्क ऑर्डर नंबर क्या होता है? सिलेबस ऑफ वर्क ऑर्डर में हम लोगों ने पढ़ा था zero one oblique triple zero double one oblique double zero. ये होता है आइडियल टाइम बियॉन्ड पेमेंट का वर्क ऑर्डर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी टू पे, सीलिंग, वार्निश, बाइंडिंग जैसे सामान्य कार्यों के लिए आवश्यक सामग्रियों को किस रूप में माना जाता है? तो जो भी सीलिंग वार्निश वाइंडिंग जैसे सामान्य कार्य के लिए आवश्यक सामग्रियों को हम लोग इनडायरेक्ट मटेरियल या अप्रत्यक्ष सामग्री के रूप में रखते हैं। तो 62 का आंसर क्या हो जाएगा? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 63 पे रख रखाव स्टोर को, रख रखाव स्टोर को आमतौर पर किन सामग्रियों के रूप में वर्गीकृत किया जाता है? तो 63 का भी आंसर आपका क्या होगा? इनडायरेक्ट मटेरियल या अप्रत्यक्ष मटेरियल। तो 63 का क्या हो जाएगा आंसर? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64 पे आयातित मूल्य की प्रत्यक्ष सामग्रियों के लिए अधिकतम कितने महीनों तक की आवश्यकता के लिए प्रावधान कार्रवाई की जाती है? तो जो भी आयातित होता है direct material imported origin provision provision के लिए यूज होता है, उसे हम लोग कितने महीनों के लिए स्टोर करते हैं? 24 मंथ्स के लिए। तो 64 का आंसर क्या हो जाएगा? D. Direct material imported origin provision के लिए 24 मंथ्स। आयातित मूल प्रत्यक्ष सामग्रियों के लिए अधिकतम 24 मंथ्स तक की आवश्यकता आवश्यकता के लिए प्रावधान या कार्रवाई की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 65 पे आयातित मूल्य की, आयातित मूल्य की अप्रत्यक्ष सामग्रियों के लिए अधिकतम कितने महीनों तक की आवश्यकता के लिए प्रावधान या कार्रवाई की जाती है? तो जो भी इनडायरेक्ट मटेरियल होता है इंपोर्टेड ओरिजिन से प्राप्त होता है, उसे हम लोग 18 मंथ्स के लिए प्रावधान या कार्रवाई की जाती है। तो 65 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 66 पे स्वदेशी मूल, स्वदेशी मूल्य की प्रत्यक्ष सामग्रियों के लिए अधिकतम कितने महीने तक की आवश्यकताओं के लिए प्रावधान कार्रवाई की जाती है? तो स्वदेशी माल की प्रत्यक्ष सामग्रियों के लिए अधिकतम 18 मंथ्स, 18 महीनों तक की आवश्यकताओं के लिए प्रावधान या कार्रवाई की जाती है। तो 66 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? B, 18 months. Next question है स्वदेशी मूल्य की, स्वदेशी मूल्य की अप्रत्यक्ष सामग्रियों के लिए अधिकतम कितने महीनों तक की आवश्यकताओं के लिए प्रावधान या कार्रवाई की जाती है? तो स्वदेशी मूल्य की अप्रत्यक्ष सामग्रियों के लिए भी अधिकतम 18 महीनों तक की आवश्यकताओं के लिए प्रावधान या कार्रवाई की जाती है। तो 67 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए, 18 मंथ्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक अवसर पर कितने रुपए तक की आयुध निर्माणी में कार्यालय उपभोग के लिए आवश्यक सभी वस्तुओं की खरीद कोटेशन बुलाए बिना केंद्रीय भंडार या एनसीसीएफ से सीधे खरीदी की जा सकती है? तो प्रत्येक अवसर पर एक लाख रुपए तक की आयुध निर्माणी में कार्यालय उपभोग के लिए आवश्यक सभी वस्तुओं की खरीद बिना कोटेशन बुलाए केंद्रीय भंडार या एनसीसीएफ से सीधे खरीदी की जा सकती है। तो 68 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी, एक लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69 पे, यदि आयुध निर्माणियों में निविदा की अनुमानित मूल्य लगभग 75 लाख है, जो टेंडर वैल्यू है वो 75 लाख से है या 75 लाख है, तो निविदा दस्तावेज का मूल्य कितना होगा? यदि टेंडर वैल्यू 75 लाख से है तो निविदा वैल्यू जो रहेगी वो ढाई सौ रुपये रहेगी। तो 69 का आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रक्रिया सामग्री के लिए, प्रक्रिया सामग्री के लिए एक कार्य आदेश किस श्रृंखला के अंतर्गत आवंटित किया जाता है? तो प्रक्रिया सामग्री के लिए जो कार्य आदेश था प्रीवियस में 2016 के पहले वो था जीरो थ्री, जिसे कैंसिल कर दिया गया है। एट प्रेजेंट में सिलेबस ऑफ वर्क ऑर्डर में 20 से 30 तक का जो वर्क ऑर्डर है उसे प्रोसेस मटेरियल या प्रक्रिया सामग्री के लिए यूज किया जाता है। तो इसका आंसर भी जो दिया हुआ है वो कैंसिल हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, आगे का क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट कॉल क्लासेस में सॉल्व करेंगे। यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप उसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और यदि वहाँ पे कुछ और यदि आप इम्प्लीमेंट चाहते हैं तो उसके लिए भी सुझाव कमेंट्स में लिख के प्रेषित करिए। तब तक के लिए नेक्स्ट क्लास के लिए थैंक यू, गुड डे।